फेबरोरी महीना काफी बढ़िया रहा है फ्लेक्सिव स्मार्टफोन के लिए यहां पर रियल्मी और आईकू को देश के लिए 5G फोन लाउंच करने का गवरो हासिल हुआ यहां पर सेमसंग चूप गया इस चीज से विच इस ओके डिस्टपॉइंटीन तो यह है यहां पर जो एस्ट्वेंटी सीरीज आ रही है सेमसंग के तरफ से उसमें भी आपको एक्शनस चिपसेट देखने को मिल रहा है वेल आईकू 3 में आपको कॉलकम की तरफ से स्नेप्ड इंडिया चले जहांते कुछ बढ़िया इस पेसिविकेशन की सबसे पहले बात करते तो यहां पर सीप्यू को सबसे पहले हम लोग लेते हैं तो यहां पर कॉलकम स्नेप्ड़गन 865 में आपको कार्यों 585 मिलता है एक्शनस 990 में भी आपको अंक्टोकर सीप्यू मिलता है वही एक्शनस 990 की बात करते हैं तो यहां पर आपको 2 कोर कोर्टेक्स A77 के देखने को मिलते हैं बाकी जो 4 कोर आपको मिल जाते हैं वो कोर्टेक्स A55 के देखने को मिलते हैं CPU Clock Speed के अगर हम लोग बात करते हैं तो Qualcomm Snapdragon 865 में आपको 2.8 GHz की Clock Speed मिलती है जबकि यहां पर अगर बात करते हैं Exynos 990 के तो यहां पर आपको 2.76 GHz की Clock Speed देखने को मिलती है प्रोसेस की बात कर लेते हैं तो Qualcomm Snapdragon 865 यहां पर 7NM FIN F80 टेक्निक पे बना हुआ है जबकि यहां पर बात करते हैं Exynos 990 के तो यहां पर 7NM EUV प्रोसेस पे बना हुआ है GPU के अगर हम बात करते हैं तो Snapdragon 865 में आपको मिल जाता है Adreno 650 जबकि Exynos 990 में आपको देखने को मिलता है Mali G77 MP11 DSP के अगर हम बात करते हैं तो यहां पर Hexagon 698 DSP आपको मिलता है Qualcomm Snapdragon 865 में जबकि आपको Exynos 990 में Dual Core NPO देखने को मिलता है ISP के अगर हम बात करते हैं तो Snapdragon 865 में आपको Spectra 480 देखने को मिलेगा लेकिन यहां पर Exynos 990 जो आने वाला है उसका नाम अभी decide ने किया गया है कि क्या रखा जाए Camera Capability के अगर हम लोग बात करते हैं तो Snapdragon 865 में आपको अपटो 200 Megapixel तक का Camera Support देखने को मिलता है लेकिन Exynos 990 में आपको 108 MP तक का ही Camera Support देखने को मिलता है Video Capability के अगर हम लोग बात करते हैं तो Snapdragon 865 में आप 8K वीडियोस 30 FPS पर रिकॉड कर सकते हो और 4K HDR वीडियोस आप 60 FPS पर record कर सकते हो और 4K USD वीडियोस आप 120 fps पर record कर सकते हो जबकि Exynos 990 में आप 8K वीडियोस 30 fps पर record कर सकते हो साथ में 4K UHD वीडियोस आप 120 fps पर record कर सकते हो Charging की बात करते हैं तो Snapdragon 865 में आपको Quick Charge 4 Plus का Support मिल जाता है साथ में Quick Charge AI जो होता है वो आपको यहाँ पे मिलता है बात कर लेते Exynos 990 की तो यहाँ पे आपको Fast Charging मतलब Adaptive Fast Charging के टेखनोलोजी मिलती है Modern की बात कर लेते जो कि बहुत ज्यादा important है Snapdragon 865 में आपको X55 Modern देखने को मिलता है जिसके आपको Downloading Speed 7.5 GB per second की देखने को मिल जाती है और जो Upload Speed है वो आपको 3 GB per second की देखने को मिलती है Exynos 990 में आपको मिलता है Exynos 5123 Modern यहाँ पे जो Downloading Speed आपको मिलती 7.3 GB per second की देखने को मिल जाती है साथ में बात करते हैं इसकी upload speed को 433 MB per second की speed आपको मिल जाती है N2 Benchmark comparison अगर हम लोग इन दो chipset की बीच में करते हैं तो यहाँ पे जो result आते हैं वो काफी ज्यादा चौकाने वाले आते हैं यहाँ पे Snapdragon 865 का जो comparison लोग ने किया है Exynos 990 से तो यहाँ पे सबस्यादा score किया है Snapdragon 865 ने यहाँ पे IQ3 का जो N2 Benchmark निकला है वो 6 लग 10,000 के आज-पास भी नहीं बढ़का है लेकिन highest रहा है Snapdragon 865 का N2 Benchmark रहा है 587923 जबकि Exynos 990 का रहा है यहाँ पे 512675 तो यहाँ पे Snapdragon chipset भारी पड़ रहा है Exynos chipset के उपर N2 Benchmark के अगर हम लोग बात करते हैं अगर हम लोग अभी Geekbench 5 test करते हैं दोनों ही chipset की बीच में जो result आते हैं वो काफी ज़्यादा similar है दोनों की बीच में लेकिन यहाँ पे भी सबसे ज़्यादा score किया है Qualcomm Snapdragon 865 ने Geekbench पे Snapdragon 865 का score था 927 और 388 जबकि Exynos 990 का रहा 890 और 2725 यहाँ पे कारेओ 585 काफी ज़्यादा powerful अगर इसकी compare हम लोग करते हैं Samsung के जो custom core मिलता है आपको Mongos 4 उससे अगर हम लोग comparison करते तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा powerful आपको कारेओ 585 मिलता है यहाँ पे जो Exynos chipsets आते है उसका सच आप लोगों के सामने ग्राफिक परफामेंस के अगर हम लोग बात करते हैं तो यहाँ पे Adreno 650 GPU काफी ज़्यादा आगे है Exynos 990 के Mali G77 GPU के comparison में अगर वलकन ग्राफिक्स के अगर हम लोग बात करते हैं तो यहाँ पे दोनों ही chipset के जो score से काफी ज़्यादा सिमीलर थे लेकिन अगर हम लोग OpenGL वर्कलोड की बात करते तो यहाँ पे Snapdragon 865 ने ज्यादा स्कोर किया है PCMark benchmarks अगर हम लोग बात करते हैं दोनों ही chipset के बीच में अगर हम लोग comparison करते हैं तो यहाँ पे जो रिजल्ट आते वो भी काफी ज़्यादा सब्प्राइजिंग लगते हैं यहाँ पे जो एक्सनेश chipset है थोड़ा सा lag देता है लेकिन यहाँ पे ओर्राल Galaxy S20 Plus आ रहा है उसमें आपको UFS 3.0 का storage देखने को मिलता है Samsung के काफी ज़्यादा devices में आपको F2FS file system देखने को मिलता है लेकिन जो बाकी Android device होते है उसमें आपको EXT4 file system देखने को मिलता है तो conclusion यहाँ पे यह निकलता है अपने faster file system के कारण में यहाँ पे UFS 3.0 storage वाला Exynos 990 यहाँ पे winner होता है लेकिन अगर हम लोग better performance की अगर बात करते है तो यहाँ पे Qualcomm Snapdragon 865 भी better performance देता है लेकिन अपने faster file system के कारण में Exynos 990 कहीं ज्यादा better लगता है Snapdragon 865 से सो काफी लोगों को यह बात हजब नहीं हो रही होगी कि Snapdragon 865 से ज्यादा fast Exynos 990 कैसे हो सकता है तो यहाँ पे जो score से आप लोगों के सामने थे मैं आपको बता दिया है कि आखिरकार में क्यों अगले टेक वीडियो में तब तक के लिए अगले अगले टेक वीडियो में तब तक लिए बाई